तो सबसे पहले हम बात करेंगे ये लिमिट स्टेट मेथड क्या है। जो अभी डिजाइनिंग का सबसे लेटेस्ट मेथड है वो लिमिट स्टेट मेथड है। दोस्त, हम लोग ने जो WSM में किया था वो वर्किंग लोड पे डिजाइनिंग किया था। यहाँ पे हम अल्टीमेट लोड पे डिजाइनिंग करेंगे, यानी जो जिस लोड पे डिजाइनिंग करना उस लोड को हम बढ़ाकर करेंगे, करेक्ट। और WSM में हम लोग अपने स्ट्रेस ऑफ मटेरियल को बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट करके हम करते थे। आज हम स्ट्रेस को उसकी तुलना में बढ़ाएंगे, यानी फैक्टर ऑफ सेफ्टी जो WSM में लिया था उसकी तुलना में कम करेंगे, क्योंकि वो बहुत निगेटिव बात हो गई ना। सबसे इंपॉर्टेंट कि जो हमारा प्रॉपर्टी है, जो मटेरियल है, उसका हम मैक्सिमम से मैक्सिमम यूज नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली जो लिमिट स्टेट मेथड है उसमें लिमिट नाम क्या है, यानी एक चीज, किसी चीज को लिमिट किया जा रहा है, ठीक है ना। किस पॉइंट ऑफ व्यू से किया जा रहा है, कोलैप्स के पॉइंट ऑफ व्यू से किया जा रहा है और सर्विसिबिलिटी की बात की जाए तो लिमिट स्टेट डिजाइन दो तरह के होते हैं। एक होता है लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स और limit state of serviceability. Limit state of collapse का मतलब क्या हुआ? लिमिट स्टेट कोलैप्स का मतलब सेफ्टी, कि कोई भी स्ट्रक्चर सेफ रहे, सेफ्टी की बात है ताकि कोलैप्स ना करे। और सर्विसिबिलिटी का मतलब क्या होगा, वो स्ट्रक्चर सर्विस दे, यानी क्रैकिंग ना हो उसके अंदर में, डिफ्लेक्शंस ना हो, वाइब्रेशंस ना हो, कोरिजन ना हो। तो दोनों अलग अलग बात है। तो सबसे महत्वपूर्ण क्या है, ये इंपॉर्टेंट है कि हमको सेफ्टी के साथ साथ जो स्ट्रक्चर हो सर्विस भी प्रोवाइड करे, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण क्या है, कोलैप्स है। कोलैप्स है भैया, सेफ्टी है, ठीक है, ठीक है, डिफ्लेक्शन है, क्रैक्स है, चलेगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सेफ्टी है। इसका मतलब जब सेफ्टी की बात करेंगे तो वहां पे लोड को ज्यादा लेकर डिजाइनिंग करेंगे, सर्विसिबिलिटी की बात करेंगे तो उसको वर्किंग पे करेंगे, यानी जो लोड आपको कंसीडर किया गया है अगर वर्किंग लोड पे चेकिंग करेंगे तो उसको सर्विसिबिलिटी की बात करेंगे और कोलैप्स को ज्यादा के लिए करेंगे। तो आप इसका पीछे वजह क्या है कि सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सर्विसिबिलिटी है। तो लिमिट स्टेट दो तरह का होता है, limit state of collapse, limit state of serviceability. सबसे महत्वपूर्ण बात है कि जो कोलैप्स है उसको डिजाइनिंग, कोलैप्स के लिए हमको अल्टीमेट लोड लेना है, पहला बात। दूसरा बात, जब हमको सर्विसिबिलिटी की चेकिंग करनी है, यानी डिफ्लेक्शंस, क्रैकिंग, वाइब्रेशंस चेकिंग करनी है, तो हमें लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी यानी वहां पे वर्किंग लोड लेना है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर क्वेश्चंस आपसे पूछा जाता है लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स के लिए कौन सा लोड लेंगे, तो आपका आंसर होगा अल्टीमेट लोड। अगर कोई क्वेश्चंस पूछता है आपसे कि लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी के लिए कौन सा लोड लेंगे, तो आपका आंसर होगा वर्किंग लोड। लेकिन अगर कोई बात करता है कि लिमिट स्टेट मेथड के लिए कौन सा करेंगे, तो आपका जवाब क्या होगा, लिमिट स्टेट के लिए वर्किंग लोड और अल्टीमेट लोड दोनों लेंगे, क्योंकि लिमिट स्टेट का मतलब उसके अंदर दोनों आ गए। क्लियर है? तो इसे बड़ा कंफ्यूजन होता है, सवाल लिमिट स्टेट बोलता है तो दोनों आ गए ना, क्योंकि लिमिट स्टेट के अंदर लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स भी आ गया, लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी भी आ गया। डन। अगर इंडिविजुअल बात करें लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स का तो वहां पे वो अल्टीमेट बोल देंगे, इंडिविजुअल बात करें लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी की तो वहां पे हम बात कर देंगे वर्किंग के। क्लियर है?
I think इसमें अब कंफ्यूजन नहीं होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। अभी हम छोटी छोटी बातों को जितना ज्यादा एम्फेसाइज करेंगे, जब हम सवाल करेंगे तो हमारा स्पीड उतना ही अच्छा होगा। Correct, well done, well done Nidhi, well done. तो लिखा हुआ है acceptable limit for safety and serviceability, किसके लिए? सेफ्टी एंड सर्विसेबिलिटी के लिए। Required of a structure और element before occurs is called limit state, before occurs is called limit state. यानी हम एक लिमिट तय किए हैं लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी के लिए और कोलैप्स के लिए, उसको हम लिमिट स्टेट बोलते हैं। दो तरह का होता है, limit state of collapse, limit state of serviceability. अब लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स का मतलब कोलैप्स क्या होगा? बेंडिंग की वजह से होगा, कंप्रेशन के कारण होगा, सीयर के कारण होगा, टॉर्सन का होगा। दूसरा सवाल आपका यहां से बनता है कि लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स में क्या क्या आएगा, तो flexure, compression, shear, torsion. Important बात, क्रीप के इफेक्ट को इसमें इंक्लूड नहीं किया गया है, ठीक है। तो तीन सवाल, पहला एक सवाल बनता है कि कौन कौन से लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स में आएंगे और क्रीप का इफेक्ट इसमें कंसीडर किया गया है कि नहीं किया गया है। दूसरी बात, लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी में क्या क्या आएगा? डिफ्लेक्शंस, क्रैकिंग, वाइब्रेशंस, कोरिजन, इसमें क्रीप का इफेक्ट को कंसीडर किया गया है, ठीक है। डिजाइन स्ट्रेंथ दोस्त बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डिजाइन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, 4 से 5 पॉइंट है, बहुत ध्यान सुनिएगा। डिजाइन स्ट्रेंथ नाम का मतलब ये हो गया कि भैया स्ट्रेंथ, मटेरियल का स्ट्रेंथ है, लेकिन उसका डिजाइनिंग में हम कितना यूज कर रहे हैं। तो हम लोगों ने पता है कि हम जो ग्रेड डिफाइन किए हैं वो कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ डिफाइन, इसको हम एफसीके बोलते हैं। उसको क्या क्यूब का टेस्ट, एफसीके क्या है? क्यूब का 150 mm क्यूब 28 दिन पे लिया हुआ स्ट्रेंथ है। लेकिन जब स्ट्रक्चर में आते हैं तो हम उसको 0.67 FCK लेते हैं। क्यों ऐसा करते हैं? क्योंकि आपको बताया गया था कि जो हम लोग 150 पे लिए जैसे जैसे साइज को बढ़ाएंगे ऐसे ऐसे हमारा स्ट्रेंथ क्या होता है, कम होता है। इसलिए कोड ने हमें बताया है कि आपका साइज को बढ़ाने से स्ट्रेंथ कम होता है, इसलिए डिजाइनिंग के समय स्ट्रक्चर में स्ट्रेंथ को एफसीके ना मान के 0.67 एफसीके। तो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ ऑफ क्यूब कितना होगा, आपका आंसर होगा FCK। Characteristic strength of structure पूछा जाएगा तो आपका आंसर होगा 0.67 एफसीके। ग्रेट। कारण क्या है भैया? कारण यह है कि साइज के बढ़ने से स्ट्रेंथ कम होता है, तो उसके इफेक्ट को मिनिमाइज करने के लिए कोड ने यह प्रावधान दिया है। दूसरी बात, अब factor of safety, factor of safety कितना लेते हैं? <coughs> 1.5। तो 1.5 कंक्रीट के लिए देते हैं। तो अब आपको बताएं डिजाइन, तो डिजाइन की बात करेंगे। This is the strength of material which is considered for designing of structure. तो डिजाइन स्ट्रेंथ क्या होता है? तो characteristic strength upon partial factor of safety.
बच्चे बड़ा कंफ्यूज होते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ तो FCK होता है, लेकिन यहाँ 0.67 FCK लिखा है। तो वही बता रहा था, क्योंकि हम लोग जो FCK लेते हैं 150 पर लेते हैं, तो स्ट्रक्चर में वो जो इफेक्ट है साइज के बढ़ने के कारण उसको मिनिमाइज करने के लिए, इसलिए जब डिजाइनिंग आते हैं तो डिजाइनिंग में हम स्ट्रक्चर को क्या लेते हैं, 0.67 FCK लेते हैं। तो कब आपका सवाल में आंसर FCK होगा, कब 0.67 FCK, clear है ना, ठीक है। अब उसके बाद FCK लिख दिया मैंने, characteristic compressive of cube in lab under uniaxial loading 0.67, design strength of concrete in structure, this is structure. अब कैरेक्टरिस्टिक को किया तो 0.45। दोस्त यहां से तीन सवाल बनता है, एक का आंसर होगा 0.45, एक का आंसर होगा 0.67, एक का आंसर होगा 0.FCK, हाँ है ना। तो तीन सवाल क्लियर है ना। तो FCK कब होगा, जब कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ ऑफ क्यूब पूछा जाएगा तो FCK होगा, जब characteristic strength of concrete in structure पूछेंगे तो 0.67 FCK होगा, जब हम बोलेंगे डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट तो 0.45 FCK होगा। Done, clear. और तीन सवाल हो गए। और चौथा सवाल पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी, किसका, कंक्रीट का 1.5। ओके, तो हमारा RCC का एक मीटर था कंक्रीट, तो कंक्रीट से चार सवाल बने। अब आते हैं steel, design strength of steel. तो डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ स्टील का क्या डेफिनेशन है, characteristic strength of partial factor of safety. अब कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ जो हम लेते हैं, अब यहाँ बहुत एक महत्वपूर्ण बात है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ जब हम कंक्रीट के लिए निकालते हैं तो अल्टीमेट स्ट्रेंथ बेस्ड होता है, ये भी सवाल है, अल्टीमेट स्ट्रेंथ। लेकिन जब हम स्टील की कैरेक्टरिस्टिक की बात करते हैं तो वो यील्ड स्ट्रेंथ होता है, बाकी हमने लास्ट तीसरे क्लास में बताया था टाइप ऑफ स्टील के अंदर में, करेक्ट ना। तो कैरेक्टरिस्टिक ना FY हो जाएगा। और जो पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी हम यूज करते हैं, जो पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी हम यूज करते हैं 1.15, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, कैरेक्टरिस्टिक FY divided 1.15। तो अगर कोई पूछता है कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ ऑफ स्टील तो आपका आंसर होगा यील्ड स्ट्रेंथ ही होता है। फिर दूसरा सवाल होगा कि partial factor of safety of steel कितना होगा, तो आपका जवाब होगा 1.15। फिर आपसे सवाल पूछा जाएगा डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ स्टील क्या होगा, तो आपका जवाब होगा 0.875। डन, क्लियर है। फिर पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी को एक्सपीरियंस के बेस पे, जो डेविएशंस होता है उसके बेस पे कोड ने डिफाइन किया है। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि partial factor of safety concrete कितना होगा, तो 1.5, स्टील का कितना होगा 1.15। डन। और उसके कुछ कारण है जो कोड ने जिस आधार पर बताया है, बस आपके जानकारी के लिए मैंने स्लाइड्स में दे दिया है, इंपॉर्टेंट ज़्यादा नहीं है। डन। अब क्या है कि फिर एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ठीक है, तुमने partial factor of safety concrete का 1.5 लिया, स्टील का आपने 1.15 लिया, आखिर ऐसा क्या रीजन है, क्यों फैक्टर ऑफ सेफ्टी दोनों का सेम रखा गया, क्यों कंक्रीट का ज्यादा हो गया, क्यों स्टील का कम हो गया? दोस्त क्योंकि आपको पता है क्वालिटी कंट्रोल ग्रेड हम बनाते हैं, क्वालिटी कंट्रोल की बात आती है तो कंक्रीट का जो ग्रेड कंट्रोलिंग है वो स्टील की तुलना में उतना बढ़िया नहीं है। स्टील हम फैक्ट्री में प्रिपेयर करते हैं और कंक्रीट मैनमेड बनाते हैं हम, तो इसलिए हमसे संभावना गलती होने की ज़्यादा है। इसलिए क्वालिटी कंट्रोल स्टील की तुलना में कंक्रीट का उतना बढ़िया नहीं है। यही कारण है कि partial factor of safety concrete का ज़्यादा है। तो तीसरा सवाल फिर आ गया इसमें, पार्शियल फैक्टर कंक्रीट का ज़्यादा होगा, स्टील का कम होगा, कारण क्या होगा? तो कारण है क्वालिटी कंट्रोल। लिसन, एक बात और मैं यहाँ लिख दिया हूँ, जो है जिस बात का मैंने मेंशन किया है, ultimate strength of concrete is considered as, बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, मैंने हर की पॉइंट को डाल रखा है। Ultimate strength of concrete is considered characteristic strength for concrete. तो अल्टीमेट स्ट्रेंथ लेते हैं, अल्टीमेट स्ट्रेंथ लेते हैं किसी कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ ऑफ फॉर कंक्रीट के लिए, करेक्ट। तो ये भी आपका ऑब्जेक्टिव का सवाल हो गया। लेकिन mild stress of steel is taken as, mild stress of steel is taken as characteristic strength, ठीक है दोस्त, ठीक है दोस्त। तो ये तो सवाल बन गया, ये तो सवाल बन गया कि भैया कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ कंक्रीट का अल्टीमेट के बेस पे है और स्टील का यील्ड के बेस पे है, लेकिन आज तक इस पर सवाल नहीं आया, ऐसा क्यों? आज तक इस पर सवाल नहीं आया, ऐसा क्यों? देखो जी, आपको जब हम स्ट्रेस लेते हैं, जब हम स्ट्रेस लेते हैं स्टील का 0.87 FY लेता है, तो 0.87 यील्ड स्ट्रेंथ है, उसके करस्पॉन्डिंग स्ट्रेंथ कम होगा, और आपको पता है कि स्टील में इलोंगेशन बहुत ज्यादा होता है, तो प्रैक्टिकली हम उसका यूज ही नहीं करते हैं। तो this is because ultimate strength is obtained for a very high value of strain. Ultimate strength जो स्टील का मिलता है ना, बहुत ज्यादा वैल्यू पे मिलता है, जिसका कोई पॉसिबल नहीं है CIVIL ENGINEERING स्ट्रक्चर में, ठीक है ना, उतना स्ट्रेंथ होता ही नहीं है, करेक्ट। इसीलिए हम क्यों उसको कंसीडर करें, करेक्ट। तो इसलिए हम FY पे लेते हैं। कोई कल पूछ दे कारण, ये बहुत नई बात है कि क्यों यील्ड लेते हैं, तो इसका वजह ये है। सूर्य प्रताप सिंह बिल्कुल सही बोल रहे हो यार, ठीक है दोस्त। LSM में हमने मेटल की बात कर लिया कि कंक्रीट और स्टील के रिगार्डिंग जितने भी क्वेश्चंस बन रहे हैं उन सारों के बारे में, इन सब के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया। अब हम बात करेंगे लोड के बारे में। तो आपका हेडिंग है डिजाइन लोड। अब कोई भी स्ट्रक्चर पे लोडिंग आ रही है, भैया इतना लोड आ रहा है, तो बात है कि जिस लोड पे डिजाइन करेंगे किसी स्ट्रक्चर को, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं डिजाइन लोड बोलते हैं। It is the load for which structure is design. तो सबसे पहला जिस लोड पे स्ट्रक्चर को डिजाइन करते हैं उसको हम डिजाइन लोड कहते हैं। अब डिजाइन लोड क्या होता है? सौरभ कुमार यार यहाँ संगम में चलना है, पढ़ाई कर लो यार, यहाँ संगम पे जाना है। अमन भाई क्या मैसेज कर रहे हो यार, यार नहीं पढ़ना है यार चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, हमको तो पढ़ने वाले लोग चाहिए। जब मैं पढ़ा रहा हूँ समझा रहा हूँ उस समय ऐसे मैसेज मत करो, ठीक है। अब आपको लग रहा है मस्ती मजाक चल रहा है तो ठीक नहीं बात है ये, ठीक है। यूट्यूब पे बहुत चीज़ है यार मस्ती करने के लिए यार, क्यों क्यों आ रहे हो मेरे देखने को, मुझे देखने आ रहे हो, क्यों पढ़ रहे हो यहाँ पे, हाँ चले जाओ। Design load, characteristic load into partial factor of safety, ठीक है।
Design load equal to characteristic load into, पहला फिर सवाल कि डिजाइन लोड हम कैसे निकालेंगे, तो characteristic load into partial factor safety. अब कैरेक्टरिस्टिक लोड क्या है? अरे भैया लोड का अलग अलग कैरेक्टर है, dead load, live load, wind load, earthquake load, है ना, ये सब क्या है, अलग अलग लोड का कैरेक्टरिस्टिक है। तो हमें वो चीज गिवन रहेगा कि इतना डेड लोड आ रहा है, इतना लाइव लोड आ रहा है, इतना अर्थक्वेक आ रहा है। Done done. Into partial factor of safety, तो पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी की वैल्यू क्या होगी, इसको 4, 5, 6 ने आपको रिकमेंड किया है। तो अब फिर एग्जाम में आएगा डिजाइन लोड क्या होता है, बोलोगे characteristic load into partial factor of safety, यानी कैरेक्टरिस्टिक। अब डिफाइन कैरेक्टरिस्टिक लोड, जो वैल्यू है क्या है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आएगा कैरेक्टरिस्टिक लोड क्या होता है, कैरेक्टरिस्टिक लोड क्या होता है, it is that value. मैं ग्राफ लेकर आया हूं ताकि आपको और अच्छे समझ में आए। It is that value of load which has 95% probability of being of non being exceeded during the life of structure। बहुतों को समझ में नहीं आया होगा क्या लिख दिए सर। अब बड़ा आसान भाषा में बोल रहे हैं भाई, जो लोड दिया गया है, जिस लोड पे आप डिजाइन कर रहे हो, पूरे जीवन काल में, पूरे स्ट्रक्चर का, हर स्ट्रक्चर का लाइफ होता है 100 साल, 150, 200 साल, तो जिस लोड पे आपने डिजाइन किया है, बहुत ध्यान से, जिस लोड पे आपने डिजाइन किया पूरे संपूर्ण जीवन काल में उस लोड से एक्सीड ना करे, उसकी संभावना 95% है, ठीक है ना, 95% संभावना है कि एक्सीड ना करे। बात फिर से सुनना कि जिस लोड पे डिजाइनिंग किए हैं, जिस लोड पे डिजाइनिंग किए हैं, 95% संभावना है कि उससे एक्सीड ना करे, यानी उससे एक्सीड करेगा तो कोलैप्स होगा ना, है ना। इसका मतलब कैरेक्टरिस्टिक लोड वो लोड है जिस लोड की, अगर लोड की बढ़ने की संभावना 5% है, ना बढ़ने की संभावना 95% है, ठीक है, तो लोड की वजह से कल कोई ऑब्जेक्टिव में सवाल आएगा कि लोड की वजह से स्ट्रक्चर की फेल होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो आंसर क्या होगा, 5%। अरे बोलो यार, ये समझ में आया कि नहीं आया? लोड की वजह से, इस कॉन्सेप्ट पे मैं कल या परसों फिर सवाल दूंगा, ठीक है ना। इस कॉन्सेप्ट लिमिट स्टेट को मैं टुकड़ों में पढ़ाऊंगा आपको आराम से, एकदम डिटो एकदम डिटेल में पढ़ाऊंगा आराम से, ठीक है। तो पहले ही समझ में आया आपको कैरेक्टरिस्टिक लोड का मतलब कि वो लोड संपूर्ण जीवन काल में जो बिल्डिंग का पूरा लाइफ स्पैन है ना, उस लोड से 95% संभावना है कि ना बढ़े, तो 95% संभावना है ना बढ़े तो 5% संभावना है ना फेल होने की, ये 5% संभावना है ना लोड की बढ़ने की, इसका मतलब लोड की वजह से अगर फेलियर होता है उसकी प्रोबेबिलिटी 5% है, ठीक है। 90 75, वेरी गुड वेरी गुड। ऐसे ही जब हम इस कैरेक्टरिस्टिक को डिफाइन किए थे तो बोलते 5% टेस्ट are fail, यानी 5% संभावना है ना कॉन्क्रीट से फेल होने के लिए, और 95% संभावना है ना कि फेल नहीं होने के लिए। यानी मैं ओवरऑल कंक्लूड करूं तो मैं ये बोलूंगा ना कि 5% संभावना है कंक्रीट का फेल होने के लिए और 5% संभावना है लोड का फेल होने के लिए। हाँ या ना बोलो यार, समझ में आया कि नहीं आया? डन।
Anamika Verma, Sarthak, Archana, Dharmendra, Ujjwal, Neha Gupta, Chandra Prakash, Shubham, Prachi, Sudha, Ritisha, Aniket, Rishabh, Hemant, Amit, Rajesh Kumar, Anjali Maurya, Prachi, well done, well done, very good. Shalini Gupta, सबको आ रहा समझ में। Hemant, Swati, Ratnesh, Nisha, Kajal, Sachin, Romini, Sachin, Dhirendra, Dolly, Ankit, Pramod, Sujeet, Himanshi, very good, very good, बहुत बढ़िया, well done, well done, done. अब देखो दोस्त, मैं ग्राफ से समझा रहा हूं, मैं ग्राफ से समझा रहा हूं इस बात को कि अब मैं लोड फ्रीक्वेंसी और लोड ग्राफ आया, मैंने इसी बात को आपको स्ट्रेंथ से बताया था। तो ये पूरा क्या है, ये 50% है और इसको मैंने बोल दिया 95% है, 95% है, क्या है 95। अब इसी बात को ग्राफ से समझ लीजिए, 95% है, यानी वो लोड, ये लोड बढ़ रहा है, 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 वो लोड, this is F, वो लोड जब इस लोड से 5% बढ़ता है तो अगर लोड इसके नीचे है तो सेफ है बिल्डिंग, अगर लोड इस, यही this is the characteristic load, this is the characteristic load, इसी बात को मैं ग्राफ समझा रहा हूं, this is the characteristic load. अगर लोड इससे कम रहेगा तो सेफ है, इससे ऊपर जाएगा तो फेल हो जाएगा, है ना। तो दोस्त इक्वेशंस के फॉर्म में मैं लिख सकता हूँ लोड के टर्म में कि जो ये लोड है, अब मैं लोड के टर्म में कंपेयर ना करना, वहां पे बताया था स्ट्रेंथ के टर्म में, जब मैं कंक्रीट की बात किया था तो इसी को स्ट्रेंथ के टर्म में बताया था, उसी बात को मैं लोड के टर्म में बता रहा हूं कि जो आपका लोड है वो क्या है, जो आपका लोड सेंटर पे है प्लस 1.65 सिग्मा। अरे भाई बोलो यार, समझ में आएगा नहीं आया? इसी केवल कोड के कैरेक्टरिस्टिक लोड वाले पॉइंट को मैंने आपको दोनों तरह समझा दिया, ग्राफ से भी समझा दिया और आपको एक एग्जांपल देकर समझा दिया। ब्राइटनेस कम कर दो रितिशा, आप अपना कम कर दो, ठीक है। जिसको आवाज ज्यादा आ रहा है वो अपना साउंड कम कर दो, जिसको ब्राइटनेस कम थोड़ा अपना ब्राइटनेस कम कर दो। पेन चेंज कर दें, ओके ओके ओके, चेंज कर दो, वाइट वाइट से लिखूंगा मैं, येलो से यूज करूंगा, ओके। अंकुर वर्मा हारता हुआ जो कुछ नहीं करता है, ठीक है, ओके। मैं अब आगे से कलर चेंज कर दूंगा, ठीक है, डन। ये ग्राफ समझ में आ गया? एक बार मुझे कंफर्म कर देना, जो मैंने कैरेक्टरिस्टिक लोड को ग्राफ से बताया ये समझ में आ गया, एक बार कंफर्म कर देना मेरे को।
नो सर, ठीक है, मैं फिर से बोल दे रहा हूं, अब कलर हटा दे रहा हूं, आप विजिबल नहीं है। अब देखो, लिसन दोस्त, 90 ग्राफ दिख रहा है, देखिए पहले बात, ठीक है, बहुत लोगों को समझ में आ गया, बहुत लोगों को दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं, मैं दोबारा रिपीट कर दे रहा हूं। फ्रीक्वेंसी और लोड के बीच में ग्राफ बना रखा है, ठीक है। तो कैरेक्टरिस्टिक क्या बोलता है, कैरेक्टरिस्टिक क्या बोलता है, वो लोड, ये लोड, अभी इस लोड को हम बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक, इस लोड को क्या बोलते हैं, कैरेक्टरिस्टिक, इस लोड को हम बोलते हैं कैरेक्टर। अब दिख रहा है? हाँ, फिर से बोल रहे हैं, फिर से बोल रहे हैं, देख लो देख लो देख लो, प्रदीप रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से दो, अब कमेंट ना करो। प्रफुल्ल मिश्रा 30% लोगों ने बोला, फिर से रिपीट कर रहा हूं भाई, अब इधर देख लो, कमेंट बाजी बंद करो, बंद करो, बंद करो, बंद करो। आपको कैरेक्टरिस्टिक लोड F है, क्या बोला, अगर लोड इससे कम है, 95% लोड इससे कम है, यानी इस लोड से 95% कम है, यानी यहां लोड है, कम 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 है, अगर लोड इससे एक्सीड करेगा तो फेलियर हो जाएगा, हाँ है ना। तो 5% संभावना है ना लोड से फेल होने के लिए। तो अगर मैं इस कैरेक्टरिस्टिक का इक्वेशंस लिखूं तो बोलूंगा ना F equal to FM plus 1.65 sigma, है ना। ये इक्वेशंस लोड के टर्म में, आप मत समझना कि कैरेक्टर उसको कंपेयर मत करना है कंक्रीट के स्ट्रेंथ से, क्योंकि जब मैंने कंक्रीट के लिए बनाया था तो आपका एक्स एक्सिस पे स्ट्रेंथ था और यहाँ पे क्या है, लोड है, हाँ है ना, बोलो यार। तो उसी बात को मैंने ग्राफ से समझा दिया। ओके, जिन लोगों ने बोला था रिपीट करने के लिए एक बार कंफर्म कर दो, समझ में आ गया? Sudha Saini, okay, Juhi, well done, very good. Okay, मैं अनिकेत मुरारी, चलो दोस्तों अब हम जाके कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ को समझें, कैरेक्टरिस्टिक लोड को समझें। अब हम बात करेंगे कि जो कैरेक्टरिस्टिक लोड है, dead load, live load, wind load, seismic load, ये जो लोड है इस लोड के लिए कोड कौन सा है, तो IS 8, ये मैंने इंट्रोडक्शन में बता रखा था, IS 875 part 1, impose load को, इसी को हम लाइव लोड भी बोलते हैं, लाइव लोड बोलते हैं, करेक्ट ना, ये एग्जाम में जेई में आ चुका है। IS 875 part 2, wind load IS 875 part 3, seismic load IS 1893, done. IS 456 में जैसा कि आपको बताया था कि डिजाइन लोड देख लीजिए इस ग्राफ को, डिजाइन लोड जो होता है, डिजाइन लोड जो होता है आपका characteristic load into partial factor of safety. Very good Surya Pratap Singh, बहुत बढ़िया, वेल डन।
तो कोड ने इसको मेंशन कर रखा है कि भैया लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स के लिए ये partial factor of safety use होगा और सर्विसिबिलिटी के लिए ये यूज होगा। जैसा कि आप देख रहे हो कि जो फैक्टर है वो ज़्यादा है कोलैप्स के लिए और सर्विसिबिलिटी के लिए कम है। इसका वजह क्या है? Sir, safety is a more important than serviceability. ये कोई पूछेगा कि जो फैक्टर है वो आप देखो अल्टीमेट कर रहे हैं, इसको वर्किंग कर रहे हैं, तो वजह क्या है? Safety is more important than serviceability, पहला। दूसरा बात, आपने एक बार देख रहे हो कि जहां विंड लोड है और अर्थक्वेक लोड है वहां ऑब्लिक लगा हुआ है, यानी ऑप्शंस दे रखा है, या तो विंड लोड की बात करना है या तो अर्थक्वेक की बात करना है। क्लियर है? ऐसा क्यों? देखो भाई, अगर डिजाइनिंग हम कर रहे हैं तो दोनों को कंसिडर करेंगे ना तो डिजाइनिंग बहुत महंगा हो जाएगा, बहुत महंगा। हमें सेफ्टी का भी ध्यान रखना है और पैसे का भी ध्यान रखना है। सिविल इंजीनियर का दो नजरिया होता है, केवल सेफ्टी सेफ्टी से बात नहीं होगा, साथ साथ इकोनॉमी पे भी ध्यान देना है हमको, करेक्ट। क्या आपने देखा है ऐसा कि हवाएं बहुत तेज चल रही हैं और उसी समय धरती भी हिल रहा है? इसकी संभावना लाखों सालों में है और हमारा जो स्ट्रक्चर होता है 100 साल, 150, 200 सालों के लिए, तो अगर हम दोनों को कंसीडर करेंगे, तो उससे हमारा स्ट्रक्चर महंगा हो जाएगा। इसलिए जब अर्थक्वेक और विंड में अगर दोनों सवाल में दिया है, जो मैक्सिमम है उसको कंसिडर करेंगे, ठीक है। दूसरी बात, आप देख रहे हो डेड लोड के अंदर में यहां पे दो वैल्यू दे रखा है, 1.5, उज्जवल ठीक है, उज्जवल वेरी गुड। अब डेड लोड के साथ 1.5 और 0.9 है, यानी एक खास अगर ओवर टर्निंग और स्लाइडिंग, ओवर टर्निंग और स्लाइडिंग किसी स्ट्रक्चर में हो रहा है, मेनली ये ग्रेविटी डैम में हो रहा है, वहां पे डेड लोड को 0.9 देंगे। अब देखो इसको कम क्यों कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि वहां डेड लोड ही अपने आप को सेव करता है। तो सिंपल बात जान लो, हमेशा 1.5 होगा, जब ओवर टर्निंग और स्लाइडिंग का कंडीशन होगा तब हम 0.9 यूज करेंगे, ठीक है। तो आपको ये प्रोविजंस आएंगे कि लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स के लिए क्या प्रोविजन है, लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, करेक्ट ना। उसके बाद आपको न्यूमेरिकल वैल्यू में dead load, live load, wind load, earthquake load दिया रहेगा और बोलेगा कि कौन से लिमिट स्टेट की कोलैप्स डिजाइनिंग करने के लिए क्या लोड ले, डिजाइन लोड क्या ले या डिजाइन लोड मोमेंट क्या ले। तो हम क्या करेंगे, तीन इक्वेशंस बनेंगे। पहला 1.5 dead load plus 1.5 live load, दूसरा 1.5 dead load plus 1.5 wind load या अर्थ के जो भी मेंशन है, और 1.2 dead load plus 1.2 live load plus 1.2 wind load oblique earthquake load, ठीक है। अब तीनों को पुट करेंगे, जो मैक्सिमम होगा उस पर हम डिजाइनिंग करेंगे। अगर लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स पूछा गया है, अगर सर्विसिबिलिटी पूछा गया है तो dead load plus live load, dead load plus wind load oblique earthquake load, dead load plus live load 0.8 plus 0.8 wind load oblique earthquake load, ठीक है जी। तो इसमें जो आएगा, अब कभी कभी किसी क्वेश्चंस में डायरेक्टली मेंशन होता है कि लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स और लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी, कभी कभी मेंशन नहीं रहेगा, जब मेंशन नहीं रहेगा तो हम कोलैप्स को कंसिडर करेंगे, ठीक है।
Naveen sir thank you so much, Naveen sir हमारे साथ जुड़ चुके हैं, thank you so much. अब देखिए उसके रिगार्डिंग कुछ की पॉइंट डाल दिया गया है। जितनी बातें मैंने बोला है आपको, जितनी बातें बोला है मैंने आपको की पॉइंट डाल दिया। Design wind load and earthquake load are not being considered to being simultaneous, यानी डिजाइन लोड और जो विंड अर्थक्वेक लोड है एक साथ नहीं हो सकता है। और structure in order to induce economy in our design, इससे क्या होता है हमारा जो स्ट्रक्चर है वो इकोनॉमी ना रहेगा। अब partial factor safety for limit state है, यहाँ डेट नहीं है, limit state of collapse is higher than limit state of serviceability as safety is more important than serviceability। तो क्यों आपको केवल याद नहीं करना है कि पार्शियल फैक्टर इसका ज्यादा होता है कम होता है, क्यों होता है ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो इंपॉर्टेंट क्या है कि सेफ्टी is more important, मैंने यहाँ कहा safety is more important than serviceability. दूसरा फैक्टर ऑफ सेफ्टी 0.9 कहाँ पे लेंगे, is taken with dead load, if dead load is provided stability against sliding। तो भी कंफ्यूजन खत्म भैया, कब 1.5 लेंगे कब 0.9 लेंगे, ठीक है। तो दोस्त अभी तक की क्लास में हम लोगों ने कंक्रीट और स्टील डिजाइन स्ट्रेंथ जाना और दूसरा डिजाइन लोड यानी मटेरियल क्या होगा और लोड क्या होगा, LSM में इस बात को हम लोगों ने सोचा। मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं डिजाइन लोड, डिजाइन स्ट्रेंथ और के रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आएंगे इससे बाहर एक भी सवाल नहीं आएगा, मैंने कुछ छोड़ा ही नहीं आपको इसमें। आज अब लिमिट स्टेट के एजम्पशंस की बात करेंगे हम, ठीक है, उसका एनालिसिस आज नहीं करेंगे, केवल एजम्पशंस करेंगे। 6 एजम्पशंस है, 6 एजम्पशंस करेंगे फिर सवाल करेंगे। Shivanand Gupta thank you so much. Assumptions in the limit state, पहला assumptions plane sections normal to the axis remaining plane after bending। Comment करके बताओ मेरे को, मैंने WSM में सेम को मैंने बहुत डिटेल में पढ़ाया था, what is the meaning the assumptions number first. Comment करके मुझे बताइए कि पहला assumptions plane sections normal to the axis remains planes after bending, same assumptions WSM के लिए मैंने डिटेल में बताया था, इसका मतलब क्या होगा? निधि आप ध्यान से देखो, फर्स्ट एंड सेकंड सेम, क्या बोल रहे हो? पहले जो सवाल पूछा उसका जवाब दो ना आप। Very good very good, maximum लोगों ने सही बोला है। Strain diagram is linear, very good, well done well done, बहुत बढ़िया। मजा यही आता ना, जो चीज आपको हम बताते हैं एक्सप्लेन करते हैं, आप उसको फिर दोबारा बताते हो तब मजा आता है ना फिर, कि बस अगर हम यहाँ समय दे रहे हैं तो बेनिफिट होना चाहिए। तो ये जो रिस्पॉन्स दे रहे हो ना, मजा आ गया देख के, बहुत बढ़िया, वेल डन।
बहुत बढ़िया Ujjwal, well done. Anjali, Romini, Neha, Dharendra, Abhay, Shilpi, Juhi, Chandni, Himanshi, Shivam, Shahid, Subhi. भाई जो जो नाम बता, अपना अपना नाम रखो यार, उल्टा पुल्टा नाम रख के आ रहे हो आप। निक्की तिवारी, कमलेश, मजा नहीं आ रहा जो नाम रखे हैं माँ बाप ने। Abhishek, Vinod, Shivam, Ranjeet, Parul, Vivek, well done, well done, well done. तो इसको बताने की जरूरत नहीं है, सिंपल सी बात है। इसका मतलब क्या हुआ, that is strain diagram, strain diagram of cross section is linear, is linear, है ना। आपको पता होगा कि जैसे WSM based था इलास्टिक थियरी के ऊपर, LSM based है, टाइप करके बताइए मेरे को, टाइप करके बताइए। WSM based on elastic theory, LSM is based on, LSM is based on. Collapse समझ में नहीं है क्या होता है कोलैप्स? निखिल, आपने आरसी पढ़ा है कि पहले बिना पढ़े आ गए हो? निखिल पटेल एक बार बताना मेरे को। प्रिंसिपल स्ट्रेन थियरी, शिवानी आप स्ट्रेस थ्योरी क्या बोले जा रहे हो? Principal strain, Vandana very good, Suraj, Anjali, Abhishek, Prachi, Shraddha, Govind, Anjali, Ram Prakash, very good. Principal strain theory, principal strain theory यानी यहाँ पे स्टील का और कंक्रीट का स्ट्रेन को डिफाइन किया गया है। तो कोड ने क्या डिफाइन किया है? Maximum strain in concrete at the outermost compression fibre is taken as 0.0035 in bending. ध्यान देना, ध्यान देना, जब मैं कॉलम पढ़ाऊंगा तो और भी बातें करने वाला हूं। ये 0.0035 केवल बेंडिंग के लिए है, केवल बेंडिंग के लिए है, ठीक है। अब कोड ने डिफाइन किया है। अब आप बताओ, आप लोगों ने स्ट्रेस स्ट्रेन अगर आप कंक्रीट देखा था ना, तो कंक्रीट में जो अल्टीमेट स्ट्रेन था वो 0.004 और 0.0 के बीच में था। तो समझ में आ गया IS 45 का रेफरेंस क्या है, यानी उसको पता है कि कंक्रीट 0.004 के बाद टूटना शुरू हो जाता है, इसलिए उसने मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रॉपर्टी को कवर करने के लिए उसने स्ट्रेंथ को डिजाइनिंग में हम 0.0035 कंसिडर करते हैं। Done, very good Abhay Raj Singh, very good. तो दो एजम्पशंस हो गए। तीसरा assumption, the relationship between the compressive stress distributions in concrete and strain in concrete may be assumed to be rectangular, trapezoidal, parabolic। यानी आप स्ट्रेस स्ट्रेन के ग्राफ को किसी भी शेप्स में कर लो, आप वहां से फोर्स निकाल लेते हो। कोड ने क्या बोला है कि पैराबोलिक होता है कहां तक, 0.002 तक, और फिर कांस्टेंट होता है 0.0035। अब सी वाले पॉइंट को मैं अच्छे से समझाता हूं। यहाँ पे ये कॉन्क्रीट है, stress strain diagram, stress strain diagram, पैराबोलिक कहां तक 0.002 तक, कॉन्स्ट मैक्सिमम कहां तक 0.0035 तक, सारी बातें बोल दिया। पहला क्यूब का बनाया, क्यूब के लिए कितना होता है, क्यूब के लिए कितना होता है FCK, cube के लिए कितना होता है FCK, structure के लिए कितना होगा 0.675 और डिजाइनिंग के लिए कितना होगा 0.45 FCK। Graph clear नहीं दिख रहा है, बस 3 पॉइंट देख लो। पैराबोलिक दिख रहा है, ठीक है ना, मैं कलर ये वाला चेंज करवा दूंगा कल से, ठीक है। आपको बस जानना क्या पैराबोलिक है कहां तक, 0.002 तक, 0.02 तक, मैक्सिमम लिमिट क्या है 0.0035 तक, क्यूब के लिए FCK, structure के लिए 0.67 और डिजाइनिंग के लिए 0.45 FCK। Done. अब मैं कल एनालिसिस बताऊंगा तो मेरा स्ट्रेस डायग्राम कैसा बनेगा, पैराबोलिक बनेगा, ठीक है, ठीक है। नेहा केवल इस ग्राफ के लिए आ रहा होगा, ठीक है ना, बाकी सही है ना, डन। अब सही है ना, डन। ई वाला एक मिनट, एक और यहां पे था point, tensile strength of concrete is ignored, this is the same. देखो दो एजम्पशंस याद रखना, दो एजम्पशंस सेम है, दो एजम्पशंस सेम है। एक plane sections before bending remains planes after bending is the same for WSM and LSM, and the next one is the tensile strength of the concrete is ignored, tensile strength of concrete is ignored. ये दो एग्जाम में आता है कि कौन कौन सा एजम्पशंस WSM और LSM में दोनों में होता है, तो ये दो एजम्पशंस होते हैं। Very good. The stress in the reinforcement are derived from the representative stress strain curve. जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व मैंने पढ़ा रखा है टाइप ऑफ स्टील में, माइल्ड के लिए बता रखा है, HYSD में Fe415 के लिए बता रखा है, Fe5 में बता रखा है। और जो हमें स्ट्रेंथ, जो हम कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ लेते हैं वो माइल्ड के बेस पर लेते हैं, FY के बेस पे लेते हैं, और फिर फैक्टर ऑफ सेफ्टी 1.15 करते हैं, यूज करते हैं स्टील के लिए, और वो 0.87 FY होता है। तो कोड ने बोला है कि टाइप ऑफ स्टील यूज, यानी हर टाइप के लिए हमने बता रखा है आपको। For design purpose the partial factor of safety 1.15 shall be applied, आपको मैंने पहले ही बता रखा है। अब the most important RCC के लिए, ठीक है ना, देखो अल्टीमेट स्ट्रेन बहुत ज्यादा होता है स्टील के अंदर में, लेकिन कोड क्या बोलता है, the maximum strain in the tension reinforcement in section shall failure shall not be less than Fy upon 1.15 ES plus 0.002। इसका मतलब क्या होता है, जो डिजाइनिंग में मैक्सिमम स्ट्रेन होता है स्टील का, जो मैक्सिमम स्ट्रेन होता है इस फेलियर के समय, एट फेलियर, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कहां, एट फेलियर, कह रहा है फेलियर के समय इससे कम नहीं होना चाहिए। अब ये बात क्यों बोल रहा है? ये बात इसलिए बोल रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि इससे कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि डिजाइन स्ट्रेंथ 0.87 FY के लिए आपको कम से कम 0.002 प्लस 0.87 FY upon ES होना चाहिए, है ना। डन दोस्त। अब मैं इस बात को थोड़ा सा और डिटेल में बताना चाहता हूँ, थोड़ा मजा आ जाए, ऐसे बताते हैं, थोड़ा और विजुअलाइज हो जाए। अगर मैं स्ट्रेन डायग्राम बनाता हूँ, आपको पता है स्ट्रेन डायग्राम क्या है? स्ट्रेन डायग्राम क्या है? लीनियर है, ये बात पता है। स्ट्रेन डायग्राम क्या है? लीनियर है। अब हमको पता है तीन तरह का सेक्शन होता है, जिसके बारे में डिटेल में हम कल बात करने वाले हैं, आज की क्लास में बात कल बात करेंगे। तो आपने जो मैंने टाइप्स ऑफ सेक्शन WSM बताए थे वो स्ट्रेस के बेस से बताए थे, और LSM में मैं स्ट्रेन के बेस से बताने वाला हूं कल की क्लास में, ठीक है। तो आपको पता है एक बात कि अगर कंक्रीट का 0.0035 स्ट्रेन और स्टील का 0.002 प्लस 0.87 FY upon ES रहेगा, तब तुम्हारा ये सेक्शन क्या कहलाएगा? बैलेंस कहलाएगा, हाँ है ना। ये बात समझ में आ रही है आपको? ये सेक्शन क्या कहलाएगा? बैलेंस्ड कहलाएगा, यानी XU equal to XU limit, ठीक है जी। तो स्ट्रेन लीनियर होता है, ठीक है। स्ट्रेन कंक्रीट का स्ट्रेन कितना है? 0.0035, स्टील का कितना है? 0.002 प्लस 0.87 FY upon ES हो जाएगा, है ना। तो जब दोनों स्ट्रेन एक साथ पहुंचेगा तो XU XU limit हो जाएगा। अब अगर इसका मतलब XU एक का XU limit होना मतलब सेक्शन बैलेंस सेक्शन है। अगर मैं स्टील कम यूज करूं, स्टील कम यूज करूं तो स्टील के कम यूज करने से न्यूट्रल एक्सिस कम हो जाएगा, न्यूट्रल एक्सिस कम हो जाएगा मतलब शिफ्टिंग ऊपर हो जाएगा, मतलब शिफ्टिंग ऊपर हो जाएगा। तब तुम्हारा स्ट्रेन डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा, स्ट्रेन डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा, हाँ या ना? स्ट्रेन डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा। अरे बोलो यार, क्लियर है? क्योंकि कोड ने बोला है कंक्रीट का स्ट्रेन 0.035 होगा। अब मैं बैलेंस से स्टील ज़्यादा दे दूं, बैलेंस से स्टील ज़्यादा दे दूं, तो ज़्यादा दूंगा तो न्यूट्रल एक्सिस बढ़ जाएगा। एक्सयू लिमिट्स को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है कि एक्सयू लिमिट डिपेंड करता है ग्रेड ऑफ स्टील पे, वो तो वही रहेगा। अब मैंने स्टील ज़्यादा दे दिया तो ये हो गया। अब आप देखो कि जब सेक्शन आपका बैलेंस है तो ज़्यादा इक्वल है, जब सेक्शन आपका अंडर एनफोर्समेंट है तो स्ट्रेन क्या हो रहा है, 0.0 ज़्यादा हो जा रहा है, किससे, 0.002 प्लस 0.87 FY upon ES से, हाँ है ना। और अगर ओवर एनफोर्समेंट है तो स्ट्रेन क्या हो रहा है, कम हो जा रहा है, किससे, 0.002 प्लस 0.87 FY upon ES से, हाँ है ना बोलो यार, हाँ है ना बोलो यार, क्लियर है। अब क्या बोलता है, अब ये मैंने सारी बातें बता दिया, अब इस बात को और अच्छे से समझेंगे हम। क्या बोलता है, the maximum strain in the tension reinforcement in the section at failure shall not be less than, और लेस देन है कहां, ओवर रेनफोर्समेंट। इसका मतलब क्या हुआ कि LSM में ओवर रेनफोर्समेंट परमिट नहीं करेगा। अरे बोलो हाँ या ना, समझ में आएगा नहीं आया? ये F वाला पॉइंट समझ में बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे 2-3 ऑब्जेक्टिव दूंगा और उसमें 100% का 100% जवाब चाहिए हमको, ठीक है। अब ये लाइन समझ में आएगी नहीं आया? इसका मतलब shall not be less than, और लेस देन हो रहा है ना यहाँ पे, तो आप बोलोगे ना कि over reinforcement not permitted, over reinforcement not permitted, तो हम बोलेंगे over reinforced is not permitted, not permitted, not permitted. क्या हो रहा है, over reinforcement is not permitted in, listen, चलिए क्लियर हो गया, not permitted, ठीक है, डन। तो एक बात कि सिंगली रेनफोर्स्ड में, सिंगली रेनफोर्स्ड के अंदर, सॉरी सिंगली LSM के अंदर जो डिजाइनिंग होगा वो अप टू बैलेंस सेक्शंस होगा, यानी under reinforcement and balance sections is permitted and over reinforcement is not permitted, ठीक है, डन। अब दोस्त सारी बातों को मैंने कर दिया, यहाँ पे बस ग्राफ बना दिया हूँ, आपको पहले बता रखा था। रियल स्ट्रेंथ क्या होता है, माइल्ड को लेते हैं, कैरेक्टरिस्टिक डिजाइनिंग में क्या यूज होता है, 0.87 FY, ये हो गया माइल्ड के लिए, आपको पहले से पता है। HYSD के लिए मैंने अलग अलग बना रखा है, ये है 415 के लिए। 415 में क्या होता है कि माइल्ड यील्ड पॉइंट डिफाइन नहीं है, यील्ड पॉइंट डिफाइन नहीं है तो 2%, 0.2% यानी 0.002 का ऑफसेट लेते हैं, 0.002 का ऑफसेट, जिस पॉइंट पे कट करता है वो यील्ड पॉइंट होता है, जिस पॉइंट पे कट किया वो FY हुआ, और FY में partial factor of safety 1.15 use करें तो 0.87 FY हो गया, डन। और हाँ ये भी बताया था आपको मैंने कि 0.87 FY limiting strength, मेरे को कमेंट करके बताओ मेरे को कमेंट करके बताओ कि अगर 0.87 FY Fe415 के लिए होगा तो लिमिटिंग स्ट्रेन कितना होगा, लिमिटिंग स्ट्रेन कितना होगा? 0.87 FY for Fe415 limiting strain. Aniket very good, 0.0038, Swati, Juhi, Abhayraj, Jitendra, Hemant, Vandana, Rahul, Murari, Shilpa, Anjali, Deepak, Buddha, Rahul, Kamlesh, Shubham, Atul, Rakhi, Shashi, Neeraj. अब नहीं पढ़ पा रहा हूँ, अब नहीं पढ़ पा रहा हूँ, बहुत तेज हो गया, बहुत बढ़िया, डन। अगर 500 होगा तो 500 का मतलब क्या हुआ कि इसका लिमिटिंग बढ़ जाएगा। अब बता दो कमेंट करके 500 के लिए, 500 के लिए बताओ कि अगर 0.87 FY design stress 0.87 FY होगा तो लिमिटिंग स्ट्रेन कितना होगा। Very good Juhi, Archana, Pushpesh, Ratnesh, Aniket, well done, 0.0042, done.